आप देख रहे हैं देज कपर 24 और वक्त है खबरों का जवलपुर में आसुबए मजदूरों से भरे पिक अप वाहन के पलटने से हाहाकार मच गया है हाथसे के वक्त पिक अप वाहन पलटते ही उसमें सबार 35 मजदूर घायल हो गए जिनमें से दो की हालत नाजुक बनी हुई है घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए मेडिकल कॉलेज में भरती कराया है बताया जा रहा है कि यह सभी मजदूर कोहला से शाहपुरा जा रहे थे तभी अचानक से वाहन आनियन से थोकर पलट गया रासल यह हाथसा आज जवालपूर के चरगवा थाना के कोहला गाओ के समीपुआ जहां मटर तोड़ने जा रहे करीब पच्चास से जादा मजदूर पीकप वाहन में सभार थे हाथसा आज सुवाए करीब आठ बजे के बताए जा रहा है जिसमें 35 मजदूर घायल हुए हैं जिनमें से दोकी हालत नाजुक बनी हुई है घायलों को फिलाल पुलिस और इस्थानी लोगों की मदद से मेडिकल अस्पताल में पहुँशाया गया है यह अभी मेडिकल कॉलिज में हम आये थे यहां पर कुछ एक सापुरा की कॉला थेजर की मदूरों की दुरगटना हो गए थी तो उनको देखने के लिए आया वेशी लबबत 30 लोग का हतात हुए हैं मतला बड़ तोटे लगी हैं उनको तीस लोग देख किसी की भी नहीं हुई है इसको भाग यह लेकिन तीन लोग कंबीर हैं तो उनके इलाज चल रहा है वी सभी दिदेशित भी कर दिया रहा है कि सभी का समुचित इलाज कर दिया जाए और जो शाच्वी से मदद की जानी ह को हम इलाज कर दो ड़ी नहार मैं अटा मैं है हुई हो.